Hello friend, cloud computing के कोर्स की Playlist में आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, सबसे पहली टॉपिक हमारी होने वाली है Elasticity in cloud. Cloud के अंदर इलास्टिसिटी क्या होती है, उसके बाद हम देखेंगे कि ब्लॉक डायग्राम की इलास्टिसिटी ब्लॉक डायग्राम किस तरह से वर्क करता है। उसके बाद उसके कुछ Key एस्पेक्ट्स के बारे में देखेंगे। साथ ही में हम डिस्कस करेंगे कि इलास्टिसिटी के क्या एग्जांपल्स हैं, यानी रियल लाइफ में किस तरह से इलास्टिसिटी का यूज किया जाता है। उसके बाद हम डिस्कस करने वाले हैं ऑन डिमांड प्रोविजनिंग की, कि ऑन डिमांड प्रोविजनिंग क्या होता है Cloud Computing के अंदर। उसके बाद key points of on demand provisioning देखेंगे, उसके बाद एग्जांपल आप ऑन डिमांड प्रोविजनिंग की। तो ये दोनों टॉपिक ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जो कि एग्जाम में मोस्टली पूछा जाता है। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और हाँ, अगर आप इस Cloud Computing के कोर्स की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या फिर आप इस पीपीटी को डाउनलोड करना चाहते हैं तो भी आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आपका इंस्ट्रक्टर संजीव यादव। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है या फिर कोई भी हेल्प चाहिए तो आप इस मेल आईडी पे मेल करके मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अब आगे अगर हम बात करें कि elasticity in cloud computing, cloud computing के अंदर इलास्टिसिटी क्या होती है, तो इलास्टिसिटी का मतलब क्या होता है, खींचना। ठीक है, अगर इसके हिंदी वर्ड के बारे में देखें तो इलास्टिसिटी का मतलब होता है खींचना। जैसे एक रबड़ होता है, खींचता है फिर अपनी जगह पे आ जाता है, जस्ट लाइक वही चीज होती है। लेकिन ये फंडामेंटल आप किसमें है, कंप्यूटर के अंदर, Cloud Computing के अंदर है। तो इलास्टिसिटी Cloud Computing के अंदर क्या होता है, तो उससे पहले हम अगर बात करें Cloud Computing क्या होती है। Cloud Computing एक तरह की ऐसी सर्विस होती है जिसका यूज हम क्या करते हैं, वाया the internet use कर सकते हैं। ठीक है, हम किसी भी सर्विस का यूज वाया the internet कर पाते हैं, या फिर कह सकते हैं अपने डेटा को स्टोर करना, किसी भी रिसोर्स का यूज करना वाया the internet. तो क्या होता है कि एक तरह का Cloud Computing होता है। अब बात आती है कि इलास्टिसिटी। इलास्टिसिटी एक तरह का फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक है ऑफ the cloud computing. ठीक है, Cloud Computing का एक फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक है जो रेफर क्या करता है कि Cloud Computing सर्विस ऑटोमेटिकली या डायनेमिकली स्केल हो जाए। स्केल का मतलब सपोज that अगर हम बात करें, आप किसी वेबसाइट को रन करते हैं, ठीक है, कोई वेबसाइट रन करती है, मान लो अगर फ्लिपकार्ट का हम एग्जांपल ले लेते हैं कि फ्लिपकार्ट है, फ्लिपकार्ट क्या करता है, मान लो कि अगर Cloud Computing का यूज कर रहा है, ठीक है, यहां पे हमारे पास क्या है, Cloud Computing. ये Cloud Computing का क्या कर रहा है, यूज कर रहा है। अब Cloud Computing का यूज कर रहा है, अभी क्या है कि इसके ऊपर ट्रैफिक कम है, तो इसको डेटा को स्टोर करने के लिए कम जगह चाहिए, तो इसने क्या किया है, Cloud से कम जगह परचेस कर रखी है, या इतने डेटा में अपना, इतने प्लेस में अपने डेटा को स्टोर कर रहा है। लेकिन जैसे सेल्स आते हैं, ठीक है, जब सेल्स आता है तो इस पे क्या होती है कि ऑटोमेटिक ट्रैफिक इस पे बढ़ना स्टार्ट हो जाती है, नंबर ऑफ यूजर्स बढ़ जाते हैं। जब नंबर ऑफ यूजर्स बढ़ते हैं तो इसको उन यूजर्स या उस ट्रैफिक को हैंडल करने के लिए ज्यादा रिक्वायरमेंट होगी स्टोरेज कैपेसिटी की। ठीक है, तब यहाँ पे क्या करता है कि इस ये प्लेस क्या होता है, ऑटोमेटिक स्केल होके बढ़ जाता है। तो इसी को हम बोलते हैं इलास्टी इलास्टिसिटी in cloud computing. Cloud computing के अंदर किसी भी डायनेमिक या ऑटोमेटिक, ठीक है, हम इसको मैनुअली भी बढ़ा सकते हैं या फिर ऑटोमेटिक भी हो सकता है। स्केल होता है computing resource such as up down होगा, ठीक है, बेस्ड ऑन डिमांड, जैसी डिमांड होगी उसके हिसाब से बढ़ता और घटता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, फंडामेंटल, जो भी fundamental of the elasticity in cloud computing. Suppose that अब ये ट्रैफिक चली गई, जब ये ट्रैफिक जाएगी तो ऑटोमेटिक क्या होगा कि स्केल अप होके अपनी जगह पे आ जाएगा, जितना पहले था ये वाला प्लेस खत्म हो जाएगा, वो अपने प्लेस पे आ जाएगा। तो इसी को हम Elasticity in Cloud Computing के अंदर यही इलास्टिसिटी हमारी होती है। अब अगर बात करें ये क्या करता है, इनेबल करता है जो भी बिजनेस चला रहे हैं भाई, अब क्या है फ्लिपकार्ट बिजनेस ही एक तरह का, ठीक है, तो बिजनेस के लिए यूज करता है स्केल their application service. हम किसी प्रोडक्ट एप्लीकेशन या फिर कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है, ओवर the internet, तो उन सारी चीजों को ऑप्टिमल परफॉर्मेंस के लिए कॉस्ट इफेक्टिवनेस होता है इलास्टिसिटी, ठीक है। अब बात करते हैं इसका डायग्राम और ये किस तरह से वर्क करता है। जो ब्लॉक डायग्राम में अगर हम इसको देखें तो जो भी एक Cloud इन्वायरमेंट होगा, क्योंकि सारी चीजें Cloud इन्वायरमेंट के अंदर ही होती है, क्योंकि जब आप अपने डेटा को Cloud के ऊपर रख रहे हैं और Cloud से, तभी ये सारा चीज हो पाएगा। तो Cloud इन्वायरमेंट है, उसके अंदर इलास्टिक मैनेजर होता है, वर्चुअलाइजेशन होता है और इंफ्रास्ट्रक्चर होता है। वर्चुअलाइजेशन के बारे में भी हम लोग पढ़े नहीं है, लेकिन आगे की यूनिट में है तो उसके बारे में देख लेंगे, अभी हम बेसिक समझ लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक स्केल होता है। स्केल क्या होता है कि जैसे ट्रैफिक आती है तो इन सारी चीजों को मैनेज कौन करता है, इलास्टिक मैनेजर करता है। इलास्टिक मैनेजर क्या करता है कि वो ट्रैफिक को एनालाइज करता है, ठीक है, डिसीजन लेता है कि मॉनिटर करता है वर्कलोड की कि वेबसाइट के ऊपर, एप्लीकेशन के ऊपर, सर्वर के ऊपर जो भी चीजें हैं उसके ऊपर कितना वर्कलोड है। जैसे वर्कलोड बढ़ता है वो क्या करता है, वर्चुअलाइजेशन करता है। वर्चुअलाइजेशन क्या होता है कि आप एक सिस्टम के अंदर वर्चुअली कई सिस्टम क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, सिंगल रिसोर्स का यूज करके। सिंगल रिसोर्स मतलब जो भी हार्डवेयर आपके पास है उसी हार्डवेयर का यूज करके हम मल्टीपल सिस्टम को क्रिएट कर सकते हैं वर्चुअली, ठीक है। अब इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि टास्क, अब यहाँ पे हम देख लेते हैं इलास्टिक मैनेजर क्या करता है, मॉनिटर करता है हमारे वर्कलोड को, ठीक है, इनिशिएट स्केलिंग डिसीजन, और ये डिसीजन लेता है कि कब हमें स्केल करना है, कब नहीं करना है, ठीक है। वर्चुअलाइजेशन लेयर होती है। वर्चुअलाइजेशन लेयर क्या करती है कि dynamic provisioning and de provisioning of the resource, जो भी हमारा रिसोर्स है उसको कब, ठीक है, प्रोवाइड करना है, कब नहीं प्रोवाइड करना है, ये डिफाइन करता है वर्चुअलाइजेशन लेयर, ठीक है। इंफ्रास्ट्रक्चर लेयर होता है जो भी होस्ट फिजिकल रिसोर्स होते हैं टू मीट स्केलिंग डिमांड, जो फिजिकल रिसोर्स है उसको करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर लेयर की डिमांड होती है, ठीक है, ये चीज हो गई। अब आगे बात कर लेते हैं Key aspects of the elasticity. तो क्या की एस्पेक्ट्स, सबसे पहले ऑन डिमांड प्रोविजनिंग हो गया, ठीक है, on demand resource provisioning. Resource provisioning का मतलब होता है कि ऑटोमेटिक एलोकेशन ऑफ रिसोर्स, जो भी आपके पास रिसोर्स है, ठीक है, उस रिसोर्स का ऑटोमेटिक क्या हो जाता है, एलोकेशन होता है। Such as a virtual machine हो गई, स्टोरेज हो गया, विदाउट मैनुअल इंटरवेंशन, ठीक है, बिना आपके कुछ किए ऑटोमेटिक क्या होता है, रिसोर्स स्केल हो जाता है। जहां पे आप चीजों को स्टोर करने वाले हैं या फिर आपकी वर्चुअल मशीन हो गई, ठीक है, ये सारी चीजें ऑटोमेटिक स्केल हो जाती हैं। तो इसी को on demand on demand resource provisioning बोलते हैं। उसके बाद ऑटो स्केलिंग होता है। ऑटो स्केलिंग में क्या होता है कि जो भी Cloud सर्विस होती है कॉन्टिन्यूअस मॉनिटर करता है workload matrix such as C P Us, कि सी पी यू कितना यूज हो रहा है। उसके बाद देखता है कि नेटवर्क ट्रैफिक, नेटवर्क के ऊपर ट्रैफिक कितना है, ठीक है, इनकमिंग रिक्वेस्ट, कितने इनकमिंग रिक्वेस्ट आ रहे हैं, इन सारी चीजों को, यानी ओवरऑल अगर हम बात करें तो ये वर्कलोड को मॉनिटर करता है। और जब वर्कलोड क्या होता है, एक्सीड होता है, जब वर्कलोड बढ़ता है तो वहां पे क्या करता है कि सिस्टम ट्रिगर करता है automatic scaling to add more resource, ठीक, ऑटोमेटिक क्या हो कि रिसोर्स और ज्यादा इसको रिसोर्स ऐड हो जाए, तो इसको ऑटोमेटिक स्केलिंग बोलते हैं। सबसे पहले नेटवर्क को, ट्रैफिक को, ठीक है, जो भी वर्कलोड है उसको क्या करता है कि एनालाइज करता है कि कितना वर्कलोड है। जैसे वर्कलोड उसको पता चलता है, ठीक है, दिखता है, प्री डिफाइन करता है, उसके बाद सिस्टम को ट्रिगर करता है, सिस्टम ऑटोमेटिक ट्रिगर करता है कि स्केल हो जाए जो भी रिसोर्स है ऑटोमेटिक। उसके बाद आती है हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल स्केल। तो जो हमारी इलास्टिसिटी आती है वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल दोनों स्केलिंग प्रोवाइड करती है। जो हमारे हॉरिजॉन्टल स्केलिंग होती है वो क्या करता है कि ऐड कर देता है नंबर ऑफ इंस्टेंसेस को, ठीक है, जो भी रिसोर्स इंस्टेंसेस है उसको ऐड कर देता है वर्चुअल मशीन के अंदर, जो कि हॉरिजॉन्टल स्केलिंग कुछ इस तरह से होती है, ठीक है, आप इसका डायग्राम बना सकते हैं, ठीक है, ये इस तरह की होती है। और जो वर्टिकल स्केलिंग होती है वो कुछ इस तरह से होती है, ठीक, इस तरह से। अब वर्टिकल स्केलिंग के अंदर क्या होती है, ये इंक्रीज करता है कैपेसिटी ऑफ एग्जिस्टिंग रिसोर्स। जो भी रिसोर्स आपके पास है उसकी कैपेसिटी को इंक्रीज कर देता है, अपग्रेड कर देता है। ये वर्चुअल मशीन जो भी आपके पास मशीन है उसको अपग्रेड कर देता है, सी पी यू को अपग्रेड कर देता है, जो भी मेमोरी कार्ड है उसको अपग्रेड कर देता है। ये वर्चुअल स्केलिंग करती है। हॉरिजॉन्टल स्केलिंग क्या करती है, ये बस ऐड करती है मोर इंस्टेंसेस ऑफ रिसोर्स, जितने भी रिसोर्स है उसके और इंस्टेंसेस को ऐड कर देता है इसके अंदर। उसके बाद कॉस्ट इफिशियंसी की बात कर ले हम। कॉस्ट इफिशियंसी में क्या होता है कि जो भी डिटेल एक्सप्लेनेशन कॉस्ट सेविंग होगा, ठीक है, benefit through the automatic resource adjustment. भाई जिस तरह का रिसोर्स आप जितना रिसोर्स यूज करेंगे उतना आपको पेमेंट करना पड़ेगा। जब आप रिसोर्स आपका स्केल हुआ है आप उस समय इतने रिसोर्स का पेमेंट करेंगे, और जब आपका रिसोर्स कम, आप कम रिसोर्स का यूज कर रहे हैं तब आप इतने का पेमेंट करेंगे। मतलब जितना आप यूज करेंगे उस हिसाब से आपको पेमेंट करना होगा। उसके बाद आता है इंप्रूवमेंट एंड अवेलेबिलिटी, ठीक है, इंप्रूवमेंट एंड अवेलेबिलिटी की बात अगर हम करें तो इसके अंदर क्या होता है कि जो भी इलास्टिक होती है, ठीक है, वो क्या करता है, स्केलिंग करता है, ensure the application can handle, ठीक है, इस पे जो भी एप्लीकेशन हैंडल करता है ट्रैफिक और computational demand without performance degradation, ठीक है, जो भी ऑपरेशंस होते हैं, ठीक है, इंश्योर करता है ऑप्टिमल जो भी एप्लीकेशन है perform and fault tolerance during the जो भी ऑपरेशन हम परफॉर्म कर रहे हैं उस समय के लिए, ठीक है। उसके बाद एप्लीकेशन अवेयर स्केलिंग होता है, ठीक है। एप्लीकेशन अवेयर स्केलिंग की बात करें तो वो description of the application specific, ठीक है, ये एप्लीकेशन के क्या स्पेसिफिक है, scaling decision for optimize resource allocation, ये सारी चीजें इसके अंदर आ जाती हैं। अब बात हम करते हैं आगे कि एग्जांपल ऑफ इलास्टिसिटी, कि इसके क्या एग्जांपल। सपोज that कर रहा है कि ई कॉमर्स साइट है, ठीक है, traffic surge during the sales event. भाई जब कोई ई कॉमर्स साइट है, अभी हमने फ्लिपकार्ट के बारे में बात किया, तो उसमें क्या होगा कि ट्रैफिक कब होगी, जब सेल्स इवेंट चलेगा, ठीक है, जब भी इवेंट्स होगा सेल्स वाला तब उस पर ट्रैफिक ज्यादा होगी। Cloud प्रोवाइडर क्या करते हैं, उस समय ऑटोमेटिक इंक्रीज कर देते हैं virtual machine during the high traffic. भाई जैसे ट्रैफिक आपके प्लेटफॉर्म पे हाई हुई, वैसे ही Cloud जो भी Cloud प्रोवाइडर्स हैं, ठीक है, वो क्या कर देते हैं, आपके मशीन के ऊपर इंक्रीज कर देते हैं, उसकी आ, जो भी क्वालिटी है उसको इंक्रीज कर देते हैं। उसके बाद रिसोर्स are scale down, जो भी आपने आपके पास रिसोर्स है उस स्केल डाउन हो जाएगा, मतलब जो भी हमने ज्यादा रिसोर्स का यूज किया था, भाई जैसे पहले हमने इतना यूज किया, जब ट्रैफिक आई तो ये बढ़ के हमारा यहां से यहां तक हो गया, ठीक है। लेकिन जैसे क्या होता है कि ट्रैफिक डाउन होती है, स्केल डाउन होती है, ट्रैफिक रिटर्न हो जाती है और नॉर्मल हो जाता है, तो वहां पे क्या होता है कि ensuring cost efficiency and optimal performance, वहां पे क्या होता है कि ऑटोमेटिक ये रिड्यूस हो जाता है। आप फिर से जितना यूज करते हैं, मतलब जितने की नीड होगी आप उतना यूज कर पाते हैं। तो ये एग्जाम्पल हो गया। अब बात आती है ऑन डिमांड प्रोविजनिंग कि ऑन डिमांड प्रोविजनिंग क्या होता है Cloud Computing के अंदर। अब ऑन डिमांड प्रोविजनिंग की बात करें तो एक तरह का क्या है कि फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है Cloud Computing के अंदर, जो अलाउ करता है कि कोई भी यूजर, ठीक है, एक्वायर करे, एलोकेट करे computing resource such as a virtual servers, ठीक है, स्टोरेज एंड नेटवर्किंग, ठीक है, इन सारी चीजों को क्या करे कि एलोकेट करे, ठीक है। The provisioning model, ठीक है, प्रोवाइड करता है flexibility, scalability and cost efficiency, ठीक है, organisation by the eliminating the need of the upfront hardware investment. जो क्या कहते हैं, जो भी ऑर्गेनाइजेशन क्या करते हैं कि हार्डवेयर के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते। भाई आज के डेट में क्या है, कौन सी कंपनी हार्डवेयर के अंदर इन्वेस्टमेंट करेगी, सब लोग यही चाहते हैं कि Cloud पे क्या करें, वो स्टोरेज के खरीदे और स्टोरेज के ऊपर उसके ऊपर Cloud के ऊपर अपने डेटा को सेव करें, ठीक है, रिमूव करें, ठीक है, अलाउ करते हैं resource to be quickly added and removable as the workload requirement changes. जिस हिसाब से वर्कलोड चेंज होता है उस हिसाब से ऑन डिमांड प्रोविजनिंग के अंदर क्या होता है कि आपके रिसोर्स ऐड होता है, रिसोर्स रिमूव होता है, इन सारी चीजों के अंदर ऑन डिमांड प्रोविजनिंग हो गई। इसकी की पॉइंट्स की अगर हम बात कर ले तो रिसोर्स फ्लेक्सिबिलिटी, Resource flexibility का मतलब क्या होता है कि description of the various computing resource available for the provisioning. Provisioning के लिए आपको वेरियस चीजें मिल जाएंगी। Various computing resource, various computing resource की अगर हम बात करें तो जैसे वेरियस कंप्यूटिंग के अंदर सच एज आपका सी पी यू आ जाएगा, ठीक है, मेमोरी स्टोरेज आएगा आ जाएगा, मेमोरी स्टोरेज कैपेसिटी क्या है, नेटवर्किंग नेटवर्किंग बैंडविड्थ क्या है, ये सारी आपकी रिसोर्स फ्लेक्सिबिलिटी के अंदर आ जाती है। उसके बाद इंस्टेंट अवेलेबिलिटी, इंस्टेंट अवेलेबिलिटी का मतलब कि how cloud service provider quick resource access through user friendly interface. अब भाई आप एक user inter user friendly interface का यूज करके आप इंस्टेंट क्या कर सकते हैं, सर्विस का यूज कर सकते हैं, रिसोर्स का एक्सेस कर सकते हैं। सपोज that Google drive ले ले, वन ड्राइव ले ले, वन प्लस है, ठीक है। तो ये सब क्या करते हैं कि आपके पास एक यू आई है, यूजर इंटरफेस, जिसका यूज करके आप ड्राइव के ऊपर कोई भी चीज अपलोड कर सकते हैं। तो उसके रिसोर्स का क्या कर रहे हैं आप, यूज कर रहे हैं एक तरह से उसको, जो भी स्टोरेज प्लेस है आप वहां पे अपनी चीजों को स्टोर कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद स्केलेबिलिटी आती है। स्केलेबिलिटी की बात करें तो यूजर्स क्या करता है, स्केल करता है resource up down based on demand. भाई जैसी आपकी डिमांड होगी उस हिसाब से आप क्या करेंगे कि स्केल करेंगे। जैसी आपके, अगर आपके पास ट्रैफिक क्या होगी, ज्यादा होगी, तो आप ज्यादा सर्वर ज्यादा सर्विस का यूज करेंगे, रिसोर्स का यूज करेंगे। आपके पास कम ट्रैफिक होगी तो आप कम चीजों का यूज करेंगे। कॉस्ट इफिशियंसी हो गया। कॉस्ट इफिशियंसी का मतलब है कि आप उसी के लिए पे करेंगे जितनी चीजें आप यूज करेंगे, पे एज you go, ठीक है। आप जिन सर्विसेज का यूज कर रहे हैं बस आपको उन्हीं सर्विसेज के लिए पे करना, अदरवाइज आपको पेमेंट नहीं करनी है, ठीक है। उसके बाद आता है यूज केसेस, ठीक है। यूज केसेस की बात करें, स्पेसिफिक एग्जांपल, ठीक है, तो कुछ सिनेरियो होती है where on demand provisioning is beneficial, ठीक है। वहां पे क्या होता है, बेनिफिशियल होती है, वर्कलोड हो गया, ठीक है, स्टार्टअप हो गया, ठीक है। अब स्टार्टअप में अगर आप सबसे पहले आप किसी भी कंपनी का स्टार्टअप कर रहे हैं तो सपोज that आप सबसे पहले कंपनी को स्टार्ट कर रहे हैं और आपने हार्डवेयर के अंदर इन्वेस्टमेंट कर दिया, तो अगर आपकी कंपनी फेल होती तो सबसे पहले आपके पास तो एक स्टार्टअप में क्या होती है कि फंड की सबसे पहले कमी होती है, फर्स्ट चीज। तो जब आपके पास फंड कम हो और आप उसी में हार्डवेयर के अंदर इन्वेस्टमेंट कर दें तो वहां पे क्या होगा कि अगर आपकी कंपनी नहीं चलती या फिर वैसे आपके मनी क्राइसिस आ जाएंगे। तो इसलिए क्या करते हैं हम, क्या करते हैं कि Cloud Computing का यूज करते हैं, ऑन डिमांड प्रोविजनिंग, जिस हिसाब से हमारे पास चीजें बढ़ेंगी उस हिसाब से हम उसको बढ़ा लेंगे, ठीक है। सेल्फ सर्विस होता है, ठीक है। How users can independently manage resource. अब इसके अंदर क्या, ऑन डिमांड प्रोविजनिंग के अंदर क्या होता है कि यूजर आसानी से क्या कर सकता है, सारी चीजों को मैनेज कर सकता है विदाउट किसी I T engineers के, ठीक है। ये सारी चीजें होती है। उसके बाद रिसोर्स मॉनिटरिंग होता है, introduction to resource monitoring tools provide by cloud service. अब Cloud सर्विस आपको क्या करता है कि रिसोर्स मॉनिटरिंग टूल्स भी प्रोवाइड करता है कि आप किन किन चीजों का यूज कर रहे हैं, उन सारी चीजों को आप मॉनिटर कर सकते हैं। उसके बाद सिक्योरिटी आती है। तो सिक्योरिटी भाई सिंपल सी बात है, Cloud के अंदर आपको सिक्योरिटी ज्यादा मिलेगी। आप अगर एक स्टार्टअप कंपनी, आपने कंपनी अभी स्टार्ट करना शुरू किया है, ठीक है, आप कंपनी को स्टार्ट कर रहे हैं और उसी समय क्या होता है कि आपने कंपनी स्टार्ट किया तो आप एक अपनी कंपनी की जो भी डेटा होगा उसको सिक्योर करने के लिए एक हाई क्वालिटी का इंजीनियर एक्वायर नहीं कर सकते। तो आप अगर Cloud के साथ जाते हैं तो Cloud क्या है कि एक सर्विस है जो कि बड़ी बड़ी कंपनियों द्वारा प्रोवाइड की जाती है। तो कंपनियां क्या करती हैं, उन सारी चीजों के लिए अपने डेटा के साथ साथ आपके भी डेटा की सिक्योरिटी की गारंटी लेती हैं। तो ये सारी चीजें आपको मिल जाती है ऑन डिमांड प्रोविजनिंग के अंदर। अब बात आती है एग्जाम्पल, ठीक है। एग्जाम्पल आप ऑन डिमांड प्रोविजनिंग की देखें, ठीक है। ऑन डिमांड स्टार्टअप है वेब एप्लीकेशन का, ठीक है। जो भी ट्रैफिक है, ट्रैफिक क्या होती है कि आती है जाती है, अभी कम ट्रैफिक होगी ऑन डिमांड प्रोविजनिंग इसके अंदर कोई भी स्टार्टअप डेवलपर्स है तो ड्यूरिंग the peak time, जब भी आपका पीक टाइम आएगा, more virtual machine are needed for the optimal performance. अब जब पीक टाइम आएगा, सपोज that कोई ऐसा टाइम आता आपका भाई स्टार्टअप है चल गया, तो इसमें क्या होगी कि कुछ ऐसे टाइम्स आएंगे जब आपके पास नंबर ऑफ ट्रैफिक ज्यादा बढ़ेगी, ज्यादा यूजर्स रिक्वेस्ट करेंगे, तो वहां पे क्या होगा कि मोर वर्चुअल मशीन की नीड होगी, ठीक है, कि ऑप्टिमल परफॉर्मेंस हो पाए। तो with the on demand provisioning के साथ क्या होता है कि Cloud, जो भी हमारा Cloud होता है ऑन डिमांड प्रोविजनिंग के अंदर, Cloud के अंदर ऑन डिमांड जो प्रोविजनिंग होती है वो एक्स्ट्रा वर्चुअल मशीन को ऑटोमेटिक क्या करता है, डिप्लॉय कर देता है ड्यूरिंग the peak hours. भाई पीक आवर्स जैसे क्या होता है कि कुछ शाम का समय होता है, आपका कोई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे सबसे ज्यादा ट्रैफिक कब आती है, शाम के टाइम पे आती है, मान लो कि सिक्स टू टेन तक आती है, ठीक है, उसके बाद फिर कम हो जाती है। तो ये क्या होता है कि उसका पीक आवर्स है। पीक आवर्स में क्या होता है कि ऑन डिमांड प्रोविजनिंग में जो हमारी Cloud सर्विसेज होती हैं वो एक्स्ट्रा वर्चुअल मशीन्स को प्रोवाइड कर देती है, ऑटोमेटिक डिप्लॉय कर देती हैं ड्यूरिंग the peak hours. जब पीक आवर्स आता है, अब जैसे ओला और उबर की बात कर ले, उनके लिए पीक आवर्स क्या है, सुबह ऑफिस टाइम से नाइन टू लेके नाइन एट से लेके टेन तक है, ठीक है, एट टू टेन है, और शाम को क्या है, सेवन से लेके टेन तक है। दो बार इनके लिए पीक टाइम आती है। तो उन पीक टाइम में क्या होता है कि उनके पास वर्चुअल मशीन ऑटोमेटिक डिप्लॉय हो जाती है। तो ये हो गया पीक टाइम। भाई सुबह लोग ऑफिस जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, तो उस समय पीक टाइम हो गया, और जब वहां से रिटर्न होते हैं तब पीक टाइम होता है, यही होता है, ठीक है। और पीक टाइम, जब पीक टाइम नहीं होता है तो सी रिसोर्स, ठीक है, reduction for cost saving by reduce. जब आपको क्या होगा कि जब आपके पीक टाइम नहीं होगा तो जो भी ऑटोमेटिक वर्चुअल मशीन डिप्लॉय की गई थी वो हटा ली जाएंगी, जिससे आपको ज्यादा कॉस्ट पे नहीं करना पड़े। तो ये हमारा हो गया ऑन डिमांड प्रोविजनिंग। कह रहा है कि on demand provisioning ensure the efficiency resource, ठीक है, scaling for the sensible user experience and cost management. तो बहुत सारी चीजों में यूज किया जाता है। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि on demand provisioning and elastic क्या होता है। सो फ्रेंड, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और हाँ, अगर आप Cloud Computing के कोर्स की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं या फिर इस पीपीटी को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, दोनों चीजें आपको वहां पे मिल जाएंगी। सो, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching the video. Thank you, bye bye guys.